नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel पर एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक नई रेसिपी के साथ आप लोगों के सामने फिर से आ चुके हैं। आज हम बनाएंगे rohu Machhali curry, जिसके लिए लिया है हमने लगभग 1 किलो रोहू मछली, जिसमें थोड़ा हल्दी और नमक मिला करके इसको थोड़ी देर के लिए रख लिया था। अब इसे हम गरम तेल में फ्राई करेंगे, जिसके लिए हमने लिया है कढ़ाई में कुछ थोड़ा सा सरसों का तेल फ्राई करने के लिए। तो आइए हम अब इसे फ्राई करते हैं। तेल हमारा अभी गर्म हो रहा है, बना रहे हैं विशाल, एकदम देसी स्टाइल में। रेसिपी अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा दोस्तों। तेल हमारा गर्म हो चुका है और हम फ्राई कर रहे हैं कुछ इस प्रकार से। धीमे आंच पे हम अच्छे से इसको फ्राई करेंगे। पहले मछली धीरे धीरे हम लोगों की फ्राई हो रही है। तो आप देख सकते हैं हमारी मछली कुछ इस प्रकार से अच्छे से फ्राई हो रही है। मछली हमारी फ्राई हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो हमारी मछली अब फ्राई हो चुकी है। बचे हुए तेल में ही हम थोड़ा और तेल डाल लेंगे और तेल को अब हम गरम कर लेंगे। तेल हमारा गरम हो चुका है, उसमें हम सबसे पहले डाल लेंगे खड़ा लाल मिर्च, तेजपत्ता, दालचीनी और खड़ा जीरा। अब इसमें हम डाल लेंगे कटी हुई प्याज।
और इसको हम प्याज को हम हल्का ब्राउन कर लेंगे। प्याज को हम इस तरह से ढककर पका लेंगे धीमी आंच पे। प्याज हमारा हल्का ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट। थोड़ी देर इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम कटे हुए टमाटर भी डाल देंगे और इसे भी हम ढककर थोड़ी देर पकाएंगे।
अभी गलेगा ना।
ग्रेवी के लिए मसाला हमारा तैयार हो रहा है। ग्रेवी अब हमारी धीरे धीरे पक के तैयार हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा गरम मसाला, धनिया पाउडर, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा हल्दी पाउडर। और इन सबको डालकर हम अच्छे से चला लेंगे और धीमे आंच पे ढककर फिर से पकाएंगे।
आप देख सकते हैं मसाले से अच्छे से कलर आने लगा है। मसाला हमारा लगभग भुनकर तैयार हो गया है। इसमें हम थोड़ा पानी डाल के ढक देंगे कुछ इस प्रकार से। मसाला हमारा पक चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे।
डालें, बताइएगा।
अब हम फ्राई की हुई मछली इसमें डाल देंगे। अपनी फ्राई की हुई पूरी मछली इसमें डाल करके हम फिर एक बार धीमे आंच पे इसे हम ढक कर पकाएंगे थोड़ी देर के लिए। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है मेरी कि मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ऐसी ऐसी वीडियो मैं हमेशा आप लोगों के सामने लाता रहता हूं। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी, और मेरे इस वीडियो को शेयर करना न भूलें दोस्तों। अब हमारी मछली बिल्कुल पककर तैयार हो चुकी है गर्मा गर्म खाने के लिए। तो धन्यवाद दोस्तों।